कि शेहद की मक्ही क्यों आती है क्या गाम है गुलतारे का ये बात जो समझाओ तो समझे तुन्हे दाना कि शेहद की मक्ही की मलाकात ने इसे आशिक है गुबर बेगे बुल्बुल की है शेदार यागेज किलाता है इसे सेर का चसका सिल्वाग की किलियों से तो अटका नहीं इसका बाता है इसे इनके चटहने का तावाशा सबजे से है कुछ काम के मतलब है सबासे क्या प्यारे कुछ शित के परिंदों की सदा से माता है इसे पूल पे बुल्बुल का चहितना या सर पे बैठे हुए कुपरी का ये गाला पैराम कोई लाते है बुल्बुल की जुबानी क्या कहती है उनके खानों में कहानी क्यों वाह में आती है ये बतलाओ तो जाले क्या लेने को आती है ये बतलाओ तो जाले बेवजह तो आखिर कोई आना नहीं इसका खुश्या रह्मत की इसे ना पिलना समझना बेसूद नहीं बाग में इस शोक से उड़ना कुछ चेल में ये वक्त गवाती नहीं अपना करती नहीं कुछ काम अगर अकल तुमारी हम तुम को बताती है सुनो बात हमारी जिसे शहद वह एक तरह का रस है आवारा इसी चीज़ की खातिर ये मकस है कखा है खुदा ने इसे फूलों में छुपाकर मक्खी इसे ले जाती है चत्ते में उड़ाकर हर फूल से ही चूसती पिरती है इसी को ये काम बड़ा है इसे बेसुद ना जानू मक्खी ये नहीं है कोई ने मक्खे खुदा की मिल पाना हमें शहद ये मक्खी जो नहोती इस शहद को फूलों से उड़ाती है ये मक्खी खुद खाती है औरों को फिलाती है ये मक्खी इसान की ये चीज अज़ाबी है दलाबी खुद ग्लाबे ये मक्ई जो तलाबी